हेलो फ्रेंज्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल लास्ट मेट तैयारी मेरा नाम नीतु शर्मा है और आज हम पढ़ने चाहरे हैं हमारी जो फर्स चैप्टर है री प्रडक्शन अन और्गानिजम उसकी नेक्स्ट वीडियो जो की है अबाउट इसेक्शुल री प्रड इवेंट और पोस्द फर्टलाजाशन इवेंट तो उसमें जो हमारा फर्स है प्री फर्रियूचन इवेंग्स उसको हम डिसकस करने वाले है देखिए, pre-fertilization events में, यानि कि fertilization होने से पहले, अब fertilization होता किसका है, gametes का, तो pre-fertilization events में दो आते हैं, एक तो आता है हमारा gametes की formation, उसको हम कहते हैं उस process को gametogenesis, genesis means formation, gametes की formation, और दूसरा होता है, gametes बन गए हैं, अब gametes का क्या करवाना, transfer, right, तो दो process होते हैं pre-fertilization events में, और दोनों को हम discuss में पढ़ने जा रहे हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, gametogenesis, यानि कि formation of gametes, अब gametes भी जो हैं, वो दो type के होते हैं, on the basis of appearance, उनको हम दो में डवाइट करते हैं, कुछ होते हैं homo gametes, ठीक है, और यह iso gametes, example दिया हुआ है, cladophora का, जो किया algi है, second जो है, यह diagram जो हमें दिख रहा है, यह हमारा female gamete है, यह male gamete है, दोनों का, देखो, male gamete इतना छोटा सा है, और female gamete इतना बड़ा है, तो दोनों, they are very different in structure, तो इसलिए यह heterogamete हो गए, और यह जो example दिया हुआ, यह भी another alga का है, जो कि है, fucus, third जो है, यह human का, human के gamete दिये हुए है, यह जो है, यह human, egg cell है, female, और यह जो है, यह है, sperm, यानि कि male gamete, तो यह देखे, यह भी दोनों बिल्कुल different-different हैं देखने में structure में, तो यहाँ पर यह दोनों case जो है, यह heterogamete है, और यह वाला case है, यह homogamete का है, अब हम बात करते हैं, sexuality on organisms में, sexuality में क्या है, देखे, कुछ plants क्या होते हैं, जिसमें दोनो male and female reproductive organ, या sex organ, they are present on the same organism, अगर same organism पर, same plant पर, same thalus पर अगर हम उस पर present है, plants के case में, हम उसको जातर ही use करते हैं, उसके लिए term जो use करते हैं, वो होती है, homothelic, यानि कि same thalus पर दोनो, या हम ऐसे plant को बोलते हैं, monoscious plant, यानि कि same plant पर दोनों चीज़े present होना, यह example दिया हुए, कारा एलगी का, जिसमें enthridium और urgonium, यानि कि heterothelic और dioces plant, heterothelic या dioces plant ऐसे होते हैं, male and female reproductive organs जो होते हैं, वो different plants पर present होगा, यानि कि male plant अलग होगा, female plant अलग होगा, और यही same चीज़ हम animals में बोलते हैं, ऐसी चीज़ को unisexually, या आपर example दिया हुए, एक bryophyte का, markensia, markensia में देखिए, male plant, जिसके पास enthidio 4 है, और यह female plant है, जिसके पास क्या है, archiogonio 4 है, तो यह तो हमने thailas की बात कर ली, bryophyte की बात कर ली, ऐसे ही flowers भी होते हैं, flowers में जो unisexual plant होता है, अगर unisexual plant, अगर वो male plant है, उसमें male flower होंगे, तो ऐसे flower को हम कहते हैं, staminate flower, और अगर वो female flower होते हैं, तो ऐसे flower को हम कहते हैं, pistolate flower, next जो diagram है, उसमें हम यह तीनों ही देख रहे हैं, देखिए, first हमारा bisexual flower है, जिसमें male and female reproductive organs, same flower में present है, यह stamin है, और यह वाला pistil है, यह staminate flower है, इसलिए हाँ पर हम सिरफ stamin देख रहे हैं, unisexual plant का हम example देख सकते हैं, papaya और date palm, अगर हम bisexual का example देखना चाहते हैं, monoseous plant का, तो monoseous plant में हम बात कर सकते हैं, जैसे हमारा हो गया cucurbit से, cucurbit वाली जो family होती है, coconut जो है वो भी हम कह सकते हैं, अब यही same चीज जो हमने plant में देखी है, वही animals में, animals में सिरफ हमने term क्या यूज़ करनी है, वहाँ पर हम यूज़ कर रहे थे, homothelic, heterothelic, monoseous, dioces, यहाँ पर simple हमें यूज़ करनी है, unisexual और bisexual, bisexual यानि कि same पर male भी और female भी दोनों present होंगे, और unisexual में मतलब male भी अलग और female भी अलग, ठीक है, दोनों अलग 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 होंगे, अब bisexual को कई बर हम क्या, also known as hermaphrodite, यानि कि same अगर organism में दोनों present है, तो हम उसको क्या कहते हैं, hermaphrodite, और ऐसे organism के नाम है, leech, earthworm, tapeworm, sponges, ठीक है, यहाँ पर यह example में दिये हुए है, यह देखे, diagram दिया हुए, NCRT का ही diagram है, bisexual animal के example दिया हुए, इन्होंने earthworm, earthworm में male and female sex organ दोनों same में ही present होते हैं, और unisexual के example इन्होंने दिया हुए, यह दिखाया हुए है, testis भी present है, semi-organism में और ovary भी present है, cockroach के case में क्या है, unisexual यानि की male cockroach अलग है, और female cockroach अलग है, female cockroach में आपर ovaries दिखाय हुए है, और male cockroach में testis दिखाय हुए है, तो यह जो है, यह unisexual है, अगर हम cockroach कहें, तो cockroach हमारा unisexual है, और अगर earthworm कहें, तो earthworm हमारा bisexual है, तो यह था sexuality के बारे में, तो ये हमने पढ़ा gametes के बारे में, gametogenesis, next है हमारा gametes का transfer, यानकि gametes बन गए हैं लेकिन gametes का transfer, अब gametes का transfer के लिए क्या है, most cases में क्या होता है, जो male gametes होता है, male gametes जो होता है, वो जाधा तर motile होता है, male gametes motile होता है, in most of the cases, और जो female gametes होता है, वो कैसा होता है, non motile, या हम क्या कह सकते हैं stationary तो अब female gamete suppose यहां पर है ठीक है तो male gamete को कहीं से यहां तक पहुचना पड़ेगा ठीक है तो पहुचने के लिए medium चाहिए होता है और most of the time जो medium होता है वो क्या होता है water होता है तो since अब यहां से male gamete को यहां पहुचना है तो during this transport बहुत सारे male gamete क्या हो जाते हैं जर्नी में ही हो जाते हैं lost हो जाते हैं इसी लिए large number of male gametes are required in order to compensate the loss of the gametes during the travel तो transfer के time पर जो loss हो जाता है उसको compensate करने के लिए जो male gametes होते हैं they are produced in larger amount जबकि female gametes जो होते हैं few in number होते हैं क्योंकि stationary होते हैं यह जो एक जगे से दूसरे जगे गमीट के formation के बाद उनका पहुचना male gamete का female gamete तक पहुचना है गमीट का जो transfer होता है इस process को हम कहते है pollination ठीक है हमने पहले जोटी classes में भी पढ़ा है यह pollination और pollination दो type का होता है एक होता है self-pollination और एक होता है cross-pollination self-pollination क्या होता है जो भी plant bisexual होते हैं bisexual का मतलब क्या है same plant में same flower में हमें क्या देखेगा enter भी यही पर ही है और जो हमारा stigma है वो भी यही पर है ठीक है और cross-pollination में क्या होता है क्योंकि flower different होगा और sometime plant भी different हो सकता है unisexual plants के हम अगर हम बात करें तो वहाँ पर क्या होगा एक जगे से उसको दूसरे जगे पहुशना होगा plant different होगा sometime flower different होगा तो उसको हम कहते हैं cross-pollination यहाँ पर diagram में दिखाया हुआ है देखिए नीचे जो छोटा यह diagram दिया हुआ है यह वाला जो diagram है यह self-pollination का है एक ही plant में यह stigma से यहाँ से एंथर जो है यहाँ से pollen grain पहुंच जाएंगे और land करेंगे किस के उपर stigma के उपर same plant में और यह cross-pollination है जिसमें क्या है कि एक flower से तूसरे flower पे कई बार यह एक flower से दूसरे flower दो तरह का हो सकता है यह कई बार same plant हो सकता है और कई बार यह different plant हो सकता है यह हम बाद में हमारी जो next chapter की classes होगी वहाँ पर थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे तो यह हमने जो पढ़ा है आज पढ़ा हमने pre-fertilization event के बारे में जिसमें हमने दो main topic पढ़े हमारा एक हमने पढ़ा gametogenesis और दूसरा हमने पढ़ा था किस चीछ के बारे में gamet के transfer के बारे में यह आपको जो notes है जो हम यह notes पढ़ा रहे हैं यह notes आपको मिलेंगे हमारी video के description में वहाँ पर आपको drive का link दिया होगा वहाँ पर आप उसको download कर सकते हैं PDF form में और अगर आपको कोई suggestion देना है हमें या कोई भी query है आपकी तो आप हमें हमारे facebook page पर जाकर message कर सकते हैं comment section में comment कर सकते हैं